नमस्कार, द न्यूज़ 15 देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ देवाशीष कुमार। बिहार में महागठबंधन की सरकार आने के बाद RJD कोटे के मंत्रियों की परेशान करने वाली बीजेपी को कोई मौका जो है वो छोड़ना नहीं चाहती है। वहीं अब मंत्रियों की फ़ज़ीहत के बाद तेजस्वी यादव ने एक बड़ा फैसला ले लिया है। उन्होंने पार्टी के सभी मंत्रियों के लिए नया कोड ऑफ़ कंडक्ट जारी कर दिया है। जी हां, उन्होंने विधायकों से आग्रह किया है कि इन गाइडलाइंसों का वो सख्ती से पालन करें। तो तेजस्वी यादव इस वक्त बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं और नीतीश कुमार के साथ उन्होंने अब बिहार में नई सरकार बना ली है। ये खबर इसलिए हम आपके लिए आज लेकर आए हैं क्योंकि ये खबर आज चर्चा का विषय है और चर्चा का विषय होने के कारण आपको यह जानना आज बहुत जरूरी है। तो चलिए, बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने अपने नेताओं के लिए कौन सी नई गाइडलाइन जारी की है उसको हम एक एक कर बता देते हैं। अगर हम सबसे पहली गाइडलाइंस का जिक्र करें तो तेजस्वी यादव ने कहा है कि सरकार में राष्ट्रीय जनता दल के कोटे से बने मंत्री विभाग में अपने लिए कोई नई गाड़ी नहीं खरीदेंगे। जी हां, दूसरी पर चलते हैं। राष्ट्रीय जनता दल के मंत्री उम्र में उनसे बड़े कार्यकर्ताओं, शुभचिंतकों, समर्थक या किसी भी अन्य व्यक्ति का पांव नहीं छूने देंगे। शिष्टाचार और अभिवंदन के लिए हाथ जोड़कर प्रणाम, नमस्ते, आदाब की परंपरा को ही बढ़ाएंगे। ये दूसरी बात तेजस्वी यादव ने अपने तमाम नए मंत्रियों को कहा है। रुक कर लेते हैं तीसरे पॉइंट की ओर। उन्होंने कहा है कि सभी मंत्रियों से आग्रह है कि उनका सभी के साथ सौम्य और शालीन व्यवहार हो तथा बातचीत सकारात्मक रहे। सादगी से पेश आते हुए सभी जाति धर्म के गरीब एवं जरूरतमंद लोगों को अविलंब प्राथमिकता के आधार पर मदद करेंगे। रुक कर लेते हैं चौथी पॉइंट की ओर। किसी से भेंट के स्वरूप पुष्पगुच्छ, गुलदस्ता लेने देने के स्थान पर किताब और कलम के आदान प्रदान को बढ़ावा देंगे और इस आशय का उन्होंने आग्रह लगातार किया है। अब बात कर लेते हैं पांचवें पॉइंट पर। पांचवी बात जो तेजस्वी यादव ने अपने नेताओं और मंत्रियों को कहा है वो ये है कि सभी विभागीय कार्यों में माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में ईमानदारी, पारदर्शिता, तत्परता और त्वरित क्रियान्वयन की कार्यशैली को बढ़ावा देंगे। रुक करते हैं छठी बात की ओर। उन्होंने कहा है कि सभी माननीय मंत्रीगण आदरणीय मुख्यमंत्री जी bihar sarkar एवं अपने अधीनस्थ विभागों, कार्य योजनाओं और विकास कार्यों का सोशल मीडिया पर लगातार प्रचार और प्रसार करेंगे ताकि जनता को आपके हर एक पहलकदमी की सकारात्मक जानकारी प्राप्त हो सके।
तो देखिए, ये तेजस्वी यादव हैं, बिहार के उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं, लालू प्रसाद यादव के छोटे लाल हैं और अब बिहार की सत्ता पर काबिज हो चुके हैं। इन्होंने अब अपने नेताओं के लिए, अपने मंत्रियों के लिए नई गाइडलाइन जो है वो जारी कर दी है। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है, इससे पहले भी कई राज्यों के मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री ने अपने लोगों से आग्रह किया है। आपको याद होगा कि ऐसे ही एक मुख्यमंत्री थे, उन्होंने कहा कि आप मुझे किस तरह का कॉपी, कलम, किताब देकर मुझे आप सम्मानित कर सकते हैं। लेकिन बिहार में जो इस वक्त रणनीति और परिदास्ता चल रही है, उससे तो यह साबित होता है कि सरकार आखिर अब कितने दिन तक चलेगी, ये एक बड़ा संशय है। हालांकि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की इस बार सरकार है, कई ऐसे घटनाएं भी इस वक्त हो चुकी हैं, कई ऐसी बातें भी इस वक्त घट चुकी हैं जो बिहार के सियासत में कहीं ना कहीं खतरा की घंटी जो है वो साबित हो सकती है। देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी जो इस वक्त बिहार की सत्ता पर विपक्ष की भूमिका निभा रही है, वो आखिर अपना काम किस हद तक करेगी। चलते चलते खबर कैसी लगी जरूर बताइएगा। किसी तरह का सुझाव और कमेंट देने के लिए आप हमें लिख भी सकते हैं। नमस्कार।